Friends, आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ गुजराती स्पेशल भगत मुठिया की रेसिपी। बिना प्याज और लहसुन के ये सब्ज़ी इतनी स्वादिष्ट बनके तैयार होती है कि किसी भी सात्विक थाली में आप इसे बना के सर्व कर सकते हैं और बच्चों से लेके बड़ों तक ये सभी को बहुत ही पसंद आएगी। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। रेसिपी अच्छी लगे तो इसे लाइक शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो हम फटाफट से भगत मुठिया बनाना शुरू करते हैं। भगत मुठिया बनाने के लिए हम लेंगे यहाँ पे आधा कप चॉप्ड किए हुए आलू। यहाँ पे आलू को हमें बड़े-बड़े टुकड़ों में काटना है और फिर उसे यहाँ पे लेना है। आधा कप चॉप्ड किए हुए फूल गोभी को, और फूल गोभी को भी हमें बड़े-बड़े टुकड़ों में ही कट करके यूज़ करना है। और हम लेंगे आधा कप मटर का। मैंने यहाँ पे फ्रेश मटर का यूज़ किया है। आपके पास फ्रेश मटर नहीं है तो आप यहाँ पे फ्रोज़न मटर का भी यूज़ कर सकते हो। अब हम इसके साथ डालेंगे भुट्टे की छः से सात स्लाइसेस कट करके। भुट्टे को हमें इस तरह से स्लाइसेस में कट करके लेना है और फूल गोभी और आलू को बड़े-बड़े टुकड़ों में ही काटना है। अब इस कुकर में हम डालेंगे डेढ़ कप जितना पानी
और थ्री फोर्थ चम्मच जितना नमक।
इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे जब भी आप कोई भी सब्जी बना रहे हो, अलग से इसे उबाल रहे हो, तो उसमें साथ में नमक डाला करें ताकि सब्जी का कलर जो होता है वो सेम रहता है और साथ में नमक का स्वाद होता है वो सब्जी में अच्छे से आ जाता है। अब मीडियम और मीडियम टू लो फ्लेम पर तीन व्हिसल आने तक अच्छे से इन सारी सब्जियों को पका लेंगे। यहाँ पे जो हमने भुट्टा डाला है उसको पकने में टाइम लगता है, इसीलिए हमने आलू और फूल गोभी को बड़ा काटा था। अब ये पूरी तरह से कुकर ठंडा ना हो जाए तब तक इसको साइड में छोड़ देंगे। मैंने यहाँ पे चार घंटे पहले एक कप चने की दाल को चार से पाँच बार अच्छे से पानी से धोकर भिगोने के लिए छोड़ दिया था। हमारी चने की दाल अच्छे से भीग चुकी है, तो इसमें से हम पानी छान के निकाल लेंगे और इसे हमें दरदरा पीस लेना है। यहाँ पे आप एक पार्ट या फिर दो पार्ट में चने की दाल पीस सकते हो। मैं यहाँ पे एक ही पार्ट में सारी चने की दाल इस तरह से दरदरा पीस रही हूँ। अब इसे हम एक बाउल में निकाल लेंगे। यहाँ पे एकदम परफेक्ट कंसिस्टेंसी के साथ दरदरा पीसा हुआ चने की दाल का बैटर तैयार है। अब हम इसमें डालेंगे वन फोर्थ कप जितना चॉप्ड किया हुआ पुदीना, वन फोर्थ कप चॉप्ड की हुई हरी धनिया, एक चम्मच जितनी आदू मिर्च की पेस्ट, थ्री फोर्थ चम्मच जितना नमक, आधा चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, और वन फोर्थ चम्मच जितनी हल्दी। यहाँ पे मिर्च और नमक की मात्रा आप अपने टेस्ट अकॉर्डिंग रख सकते हो। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है और तीन चार मिनट के लिए अच्छे से इसको फेंटना है। इस तरह से हम हाथ की मदद से ही इसे अच्छे से फेंटेंगे। धीरे धीरे ये बैटर है एकदम फ्लफ़ी हो जाएगा और बाइंडिंग वाला भी। इसको फ्राई करने के लिए हम जब तेल में डालेंगे तब ये सेपरेट ना हो, इसलिए इसको फेंटना ज़रूरी है। मैंने ऑलरेडी तेल गरम करने के लिए रख दिया था। तेल हमारा मीडियम गरम हो चुका है। तो इस तरह से हम सारे मुठिए को शेप देकर इसको डीप फ्राई कर लेंगे। यहाँ पे हम गैस की फ्लेम मीडियम और मीडियम टू लो ही रखेंगे और इस तरह से सारे मुठिए को साइड चेंज करते जाएंगे और दोनों तरफ से गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे से फ्राई कर लेंगे। ये मुठिया स्वाद में इतना टेस्टी लगता है कि आप इसे चाय के साथ सर्व करके भी खा सकते हो। यहाँ पे मैंने सिर्फ चॉप किया हुआ पुदीना और धनिया पत्ती डाली है। आप इसमें चॉप की हुई मेथी भी डाल सकते हो। तो दोनों तरफ से हमारे सारे मुठिया गोल्डन हो चुके हैं, तो हम इसे तेल में अच्छे से छान कर निकाल लेंगे और बाकी मुठिए को भी इस तरह से हम डीप फ्राई कर लेंगे। हमें यहाँ पे गैस की फ्लेम मीडियम और मीडियम टू लो ही रखनी है और अच्छे से इन सारे मुठिया को फ्राई करना है। इसे आप एक तरह से पकोड़े भी कह सकते हो। ये मुठिया थोड़ा सा ठंडा हो गया है, हम इसे चेक कर लेते हैं। अंदर से आप देख सकते हो एकदम अच्छे से ये पक गया है। इस तरह से हमने सारे मुठिया को फ्राई करके साइड में हम निकाल लेंगे। अब हमने गैस की फ्लेम ऑफ कर दी है और इस कढ़ाई को हम थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे और हमारे मुठिया को भी साइड में छोड़ देते हैं। अब हम सब्जी के लिए ग्रेवी बनाएंगे। ग्रेवी के लिए मैंने यहाँ पे वन फोर्थ कप फ्रेश कोकोनट लिया है चॉप करा हुआ। उसमें हम डालेंगे वन फोर्थ कप जितना मूंगफली के दाने और एक चम्मच सफ़ेद तिल। यहाँ पे फ्रेश कोकोनट की जगह पे आप ड्राई कोकोनट का भी यूज़ कर सकते हो। और इन सारी चीज़ों को इस तरह से हमें अच्छे से पीस लेना है। यहाँ पे पीसने के टाइम पे अगर ज़रूरत लगे तो आप दो तीन चम्मच पानी के भी इसमें डाल सकते हो। तो हमारी ग्रेवी के लिए मिक्सचर तैयार है, इसको अभी हम साइड में छोड़ देते हैं।
अब कढ़ाई में जो तेल है वो हल्का ठंडा हो गया है, तो इसमें से एक्स्ट्रा तेल हम निकाल लेंगे और इसी कढ़ाई में मैं सब्जी का तड़का लगाने वाली हूँ। आप चाहो तो दूसरी कढ़ाई का भी यूज़ कर सकते हो। चार चम्मच तेल मैंने इसमें रहने दिया है। उसमें मैंने डाली है थोड़ी सी हींग और एक कप जितना चॉप्ड किया हुआ टमाटर। टमाटर को हमें एक मिनट के लिए अच्छे से सौटे करना है। फिर इसमें हम डालेंगे एक चम्मच अदरक और हरी मिर्च की पेस्ट। टमाटर और मिर्च की माप का ही हमें यहाँ पे डालना है नमक, यानी कि हमने यहाँ पे दो तीन चुटकी जितना ही नमक डाला है। हल्का सा इन सारी चीज़ों को मिक्स और सौटे कर लेंगे मीडियम और मीडियम टू लो फ्लेम पर। अब हम इसमें डालेंगे डेढ़ चम्मच जितना काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और वन फोर्थ चम्मच जितनी हल्दी पाउडर। आपके घर में जितना तीखा खाना पसंद करते हैं उसी हिसाब से आप लाल मिर्च पाउडर और अदरक मिर्च की पाउडर यूज़ कर सकते हो। अब हमने कुकर ठंडा करने के लिए रखा था, वो अच्छे से ठंडा हो गया है तो इसको ओपन कर लेते हैं। हमारी सारी सब्जियां अच्छे से कुकड हो गई है, तो इन सारी सब्जियों को हम कढ़ाई में हल्के से ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब हमने जो ग्रेवी बना के साइड में रखी थी फ्रेश कोकोनट मूंगफली वाली, तो इसको भी हम इसके अंदर डाल देंगे। ये फ्रेश कोकोनट की वजह से जो ग्रेवी का स्वाद है वो बहुत ही बढ़िया आता है सब्जी में। और यहाँ पे आप कितनी गाढ़ी ग्रेवी करना चाहते हो उस हिसाब से ये मिक्सचर आप इसमें डाल सकते हो। और यहाँ पे अगर आपको पतली ग्रेवी चाहिए सब्जी की तो आप यहाँ पे पानी की मात्रा ज़्यादा डाल दीजिए। और अगर आपको यहाँ पे गाढ़ी ग्रेवी रखनी है सब्जी की तो आप यहाँ पे पानी कम यूज़ कीजिए। मैं यहाँ पे वन फोर्थ कप जितना थोड़ा सा पानी डालूँगी और अच्छे से इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लेना है और उबाल लेना है। उसके ऊपर मैंने यहाँ पे मुठिया डाल दिया है और थोड़ा सा धनिया डाला है। बाय मिस्टेक मुझसे ये क्लिप्स डिलीट हो गई है मोबाइल में से, तो आप जब भी डायरेक्ट सर्व करो खाने के टाइम पे तभी इसमें मुठिया डालिएगा और गर्मा गर्म इन सब्जी को आप सर्व कर लो। तो हमारी स्वादिष्ट गुजराती स्पेशल भगत मुठिया की रेसिपी तैयार है। इसे आप कभी भी सात्विक थाली में दूध पाक है, रोटी है या फिर चावल है उसके साथ बना के सर्व कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी ये कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.